हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाने वाले हैं मशरूम मटर। मशरूम मटर के लिए मैंने ये सब लिया है। हल्दी लिया है मैंने एक चम्मच, जीरा और धनिया का पाउडर मैंने जो मिक्स करके रखा है उसे दो चम्मच लिया है। ऑनियन को मैंने बारीक काट लिया है छोटा छोटा वन एंड हाफ़ ऑनियन लिया है मैंने। पाँच से छः मैंने मशरूम लिया है, बड़ा वाला, बड़ा साइज़ का। मटर लिया है मैंने थोड़ा सा। मैंने कैप्सिकम को ऐसे लंबा लंबा काटा है मोटा मोटा और ओनियन को भी मैंने ऐसे लंबा लंबा काटा है। इसे फ्राई करेंगे और इसे सब्ज़ी में यूज़ करेंगे। नमक लिया है स्वाद अनुसार। दही लिया है मैंने एक चम्मच। मैंने गार्लिक लिया है, जीरा लिया है, अदरक लिया है, प्याज लिया है और लाल मिर्च लिया है। ये जो लहसुन, अदरक, प्याज, लाल मिर्च और जीरा लिया था उसे मिक्सी में डाल देंगे। अब इसे पीस लेंगे। मैंने पीस लिया है, अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसे प्लेट में निकाल लिया है मैंने। पानी को बॉईल होने के लिए रखा था, पानी बॉईल हो चुका है। इसमें मशरूम बॉईल कर लेंगे। दो मिनट के लिए बस बॉईल करेंगे इसे, ज़्यादा बॉईल नहीं करना है। मशरूम बॉईल हो गया, अब इसे ऑफ़ कर देंगे। मशरूम को पानी से अलग कर देंगे आप। मशरूम को बॉईल करके निकाल लिया है। कढ़ाई गरम हो गया है, इसमें थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो गया है, इसमें प्याज और शिमला मिर्च जो काट के रखा था उसे फ्राई कर लेंगे। इसे हल्का लाल करना है। लाल हो गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे। ज़्यादा जलाना नहीं है। इसमें मस्टर्ड ऑयल डालेंगे थोड़ा। ऑयल गर्म हो गया है, इसमें ऑनियन डालेंगे। ऑनियन को फ्राई करेंगे। इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
ऑनियन लाल हो गया है। अब इसमें मटर डाल देंगे। इसे भी हल्का फ्राई कर लेंगे। थोड़ा फ्राई कर लेंगे इसे। मटर को फ्राई कर लिया। अब मैंने जो पीस के रखा था प्याज, अदरक, लहसुन और लाल मिर्च और जीरा, उसे डाल देंगे। इसे फ्राई करेंगे अच्छे से। अच्छे से फ्राई कर लेना है। फ्राई करेंगे इसे जब तक एक अच्छी खुशबू ना आ जाए। मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें हम और सारे मसाले डालेंगे। जीरा और धनिया का जो मैंने पाउडर रखा था वो डाला। हल्दी डालेंगे और इसे अच्छे से पकाएँगे। अच्छे से फ्राई करेंगे इसे। इसे फ्राई करेंगे। दही डालेंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसे पकने देंगे थोड़ा देर। अच्छे से पक गया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। इसे पकाएँगे और थोड़ा। अब इसमें कैप्सिकम और ऑनियन को जो मैंने फ्राई करके रखा था वो डाल देंगे। इसे मिला लेंगे अच्छे से। मशरूम को जो मैंने बॉईल करके रखा था वो भी डाल देंगे। इसे मिला लेंगे अच्छे से। अब इसमें नमक डालेंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे नमक डाल के। नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। अब इसे पकने देंगे थोड़ा देर। मशरूम मटर बन के रेडी है। आप देख सकते हैं पूरी तरह से तेल छोड़ दिया है साइड साइड में। अब हम इसे निकाल लेंगे। मशरूम मटर रेडी हो चुका है।